नमस्कार, मैं अमृत और आप देख रहे हैं Patrika TV. खबरों की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले रुक करते हैं एक नजर आज की हेडलाइंस पर। रमन सिंह राजनांदगांव से दाखिल किए नामांकन, पूर्ण बहुमत से जीत का दावा। यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ भी रहे मौजूद, सपरिवार पैर छूकर लिया आशीर्वाद। दिल्ली में कांग्रेस के प्रत्याशियों पर मंथन, Madhya Pradesh छत्तीसगढ़ के दिग्गज नेता बैठक में मौजूद। छत्तीसगढ़ की 72 सीटों पर हो सकता है प्रत्याशियों के नामों का ऐलान। एक वीडियो से फिर खुली कांग्रेस की पोल, जीतू पटवारी का वीडियो वायरल। चुनाव प्रचार के दौरान खुद के लिए मांग रहे वोट, बोले पार्टी नहीं मेरा रखे ख्याल। इंदौर में संतों के समागम की शुरुआत, शिवराज सरकार के खिलाफ कंप्यूटर बाबा ने खोला मोर्चा, करेंगे मन की बात, 5 शहरों में होगा कार्यक्रम। और जबलपुर में उत्पात के बाद तनाव का माहौल, धारा 144 लागू, महाकाली प्रतिमा विसर्जन के दौरान बिगड़े हालात, जमकर हुई आगजनी और पथराव। अब बात करते हैं पहली खबर की। राजनांदगांव में रमन सिंह ने नामांकन के बाद बड़ी आम सभा को संबोधित किया। उनके साथ यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। इस दौरान दोनों नेताओं ने कांग्रेस पर जमकर हमला किया। आम सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री रमन सिंह ने कहा कि इस बार के चुनाव में सबसे बड़ा शस्त्र केंद्र की आयुष्मान योजना है। इस योजना से बड़ी बड़ी बीमारियों का इलाज हो पाएगा, चाहे वो किडनी ट्रांसप्लांट हो या फिर लीवर ट्रांसप्लांट। सीएम ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेस केवल गरीबी हटाओ के नारे लगाती रही, लेकिन गरीबों के लिए कुछ भी नहीं किया। योगी आदित्यनाथ ने भी सभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यहां पर पिछली सरकारों की नीयत यहां के खनिजों के खनन और जंगलों पर थी। यहां खनन माफिया हावी था, यहां जंगल माफिया हावी था। रमन सिंह सत्ता संभालते ही सबको किनारे कर दिया। इससे पहले छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रमन सिंह ने विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया। इस दौरान उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, बीजेपी प्रदेश प्रभारी अनिल जैन, संगठन मंत्री सौदान सिंह और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष धर्मलाल कौशिक भी मौजूद रहे। नामांकन के बाद सीएम रमन ने कहा कि उन्हें राजनांदगांव की जनता से बेशुमार प्यार मिला है और इसी प्यार के दम पर हम इस बार भी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएंगे। उन्होंने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी आभार जताया। सीएम रमन को बीजेपी ने इस बार भी राजनांदगांव विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया है, जो 2008 और 2013 में राजनांदगांव सीट से जीत दर्ज कर चुके हैं।
छत्तीसगढ़ में कांग्रेस 72 सीट पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा जल्द कर सकती है। प्रत्याशियों के नामों को लेकर दिल्ली में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में मंथन चल रहा है, जिसमें राहुल गांधी समेत छत्तीसगढ़ के नेता शामिल हैं। बैठक में प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया, प्रदेश अध्यक्ष भूपेश बघेल, टीएस सिंहदेव और सांसद ताम्रध्वज साहू भी मौजूद हैं, जो आलाकमान को प्रदेश के हालातों और प्रत्याशियों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। बीजेपी पहले ही अपने अधिकतर प्रत्याशी घोषित कर चुकी है। ऐसे में संभावना ये भी है कि इस पर कांग्रेस में मंथन चल रहा है कि बीजेपी के किस कैंडिडेट के खिलाफ कौन से प्रत्याशी को उतारा जाए। सीएम शिवराज सिंह चौहान की जन आशीर्वाद यात्रा रीवा पहुंची, जहां उन्होंने त्योंथर में सभा को संबोधित किया और प्रदेश की जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी। इस दौरान सीएम ने कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। मुख्यमंत्री ने कहा कि कांग्रेस ने Madhya Pradesh को बीमारू राज्य बना दिया था, जो आज विकास के पथ पर आगे बढ़ रहा है। त्योंथर के बाद सीएम शिवराज जन आशीर्वाद यात्रा लेकर सेमरिया विधानसभा पहुंचे, जहां उन्होंने जनता से जीत का आशीर्वाद मांगा। सेमरिया में रोड शो के दौरान जगह जगह सीएम का जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद सीएम ने यहां भी सभा को संबोधित किया। मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ के 40 दिन 40 सवाल का चौथा दिन है। चौथे सवाल में कमलनाथ ने शिवराज सरकार को गरीबी को लेकर घेरा है। कमलनाथ ने शिवराज पर एक के बाद एक कई सवाल दागे हैं। नाथ ने पूछा है कि मामा जी, क्या समृद्धि का नारा बीजेपी नेताओं और मंत्रियों के लिए गढ़ा है? अगर नहीं तो फिर बताओ Madhya Pradesh की गरीबी का ग्राफ लगातार क्यों बढ़ा है? सवालों में कमलनाथ ने महिला गरीबी, भोजन पानी जैसी मूलभूत सुविधाओं का आंकड़ों के साथ जिक्र किया है। साथ ही पूछा है कि इतनी खराब स्थिति बड़े राज्यों में छत्तीसगढ़ और बिहार की है, जिसमें अब MP भी शामिल हो रहा है। इससे पहले कमलनाथ ने शिवराज सरकार को स्वास्थ्य सेवाओं, घोषणा और उनकी जमीनी हकीकत और महिला सुरक्षा को लेकर सवाल उठाए थे। एक तरफ जहां Madhya Pradesh में कांग्रेस वनवास खत्म कर सत्ता में आने के लिए जी जान से जुटी है, तो वहीं दूसरी तरफ चुनाव से पहले कांग्रेस नेता अपने विवादित बयानों से पार्टी की मुश्किलें बढ़ाने में लगे हुए हैं। पार्टी अभी पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने बयान के डैमेज कंट्रोल में ही जुटी थी कि अब प्रचार समिति के कार्यकारी अध्यक्ष और राऊ विधायक जीतू पटवारी का एक वीडियो पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। वीडियो में जीतू कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आप तो मेरा ध्यान रखिए, पार्टी जाए तेल लेने।
मामला कांग्रेस पार्टी के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी का है। जीतू राहुल गांधी के करीबी माने जाते हैं और कमलनाथ ने भी उनको अपनी टीम में जगह देकर भरोसा जताया है। जीतू पटवारी पर अपनी सीट निकालने के अलावा मालवा में भी पार्टी को जीत दिलाने की जिम्मेदारी है। लेकिन हाल ही में वायरल हुए वीडियो में इंदौर के राऊ से कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी साफ तौर पर लोगों को पार्टी गई तेल लेने, आप तो मेरी लाज बचाओ कहते दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का वीडियो आने पर भी सियासी हलचल तेज हो गई थी।
कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी राहुल गांधी के सबसे भरोसेमंद नेताओं में से एक हैं। राहुल गांधी ने गुजरात चुनाव के समय जीतू को गुजरात का सह प्रभारी बनाया था। जिस तरीके से कांग्रेस ने गुजरात में कामयाबी हासिल की थी, उसके बाद से पटवारी का पार्टी में कद काफी बढ़ गया था। राहुल के करीबी किसी नेता का पार्टी के प्रति इस तरह का रवैया प्रदेश में कांग्रेस के सपनों को चकनाचूर कर सकता है। हालांकि जीतू पटवारी ने वीडियो पर सफाई देते हुए कहा कि उन्होंने तो बीजेपी के लिए कहा था, उनके बयान को कांग्रेस से जोड़ना नहीं चाहिए।
मैं कभी कांग्रेस और बीजेपी में कार्यकर्ताओं में या परिवारों में भेद नहीं करता राहुल के अंदर। ये मेरा दृढ़ता से, स्पष्टता से और उस भाव से कि एक जनप्रतिनिधि का दायित्व जनता के प्रति होता है और उसको निभाते हुए मैं बात कहता हूँ। तो अगर मैंने किसी बीजेपी के कार्यकर्ता को ये कहा कि आपकी पार्टी को मत देखो, मुझे जीतू पटवारी एक अच्छा इंसान, अच्छा जनप्रतिनिधि, आपकी 5 साल मैंने सेवा की है, मुझे देखो, तो क्या बुरा कर दिया, क्या गुनाह कर दिया, ये बताएं।
जीतू के बयान के बाद राजनीतिक गलियारों में सियासी हलचल तेज हो गई है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी को प्रदेश में उनके पक्ष में माहौल बनता दिखाई दे रहा है, तो वहीं इस तरह के वीडियो सामने आने के बाद भरोसा जता रहे नेताओं के पास जवाब नहीं है। बीजेपी के नेता वीडियो के सामने आने के बाद खुश दिखाई दे रहे हैं। लगातार कांग्रेस के वीडियो आने से पार्टी को बैठे बिठाए मुद्दे मिलते जा रहे हैं और कांग्रेस की एकजुटता को टूटता देख बीजेपी की प्रदेश में चौथी बार सरकार बनाने की उम्मीद बढ़ती जा रही है। Bureau report, Patrika TV, Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
Madhya Pradesh में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी के खिलाफ कंप्यूटर बाबा ने मोर्चा खोल दिया है। वो संतों के समागम में मन की बात के जरिए शिवराज सरकार पर निशाना साधेंगे। कंप्यूटर बाबा के इस अभियान की शुरुआत इंदौर से हो रही है। कंप्यूटर बाबा अपनी मन की बात में नर्मदा में अवैध खनन, गौरक्षा और मंदिर निर्माण के मुद्दे पर चर्चा करेंगे। विधानसभा चुनाव के सरगर्मी के बीच कंप्यूटर बाबा ने बीजेपी की परेशानी को बढ़ा दिया है। इंदौर के बाद कंप्यूटर बाबा 30 अक्टूबर को ग्वालियर, 4 नवंबर को खंडवा, 11 नवंबर को रीवा और 23 नवंबर को जबलपुर में संतों के समागम में अपने मन की बात करेंगे। बता दें कि राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त कंप्यूटर बाबा ने 1 अक्टूबर को अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि शिवराज सरकार संत समाज की उपेक्षा कर रही है। इसके बाद से वो लगातार सरकार और बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं।
छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी। स्टार प्रचारकों की सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह, केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली, केंद्रीय मंत्री सुषमा स्वराज सहित 40 बड़े नेताओं को शामिल किया गया है। इस सूची में फिल्म अभिनेत्री और बीजेपी सांसद हेमा मालिनी को भी शामिल किया गया है। बता दें कि छत्तीसगढ़ में दो चरणों में विधानसभा चुनाव होने हैं। पहले चरण में 12 नवंबर को 18 व दूसरे चरण में 20 नवंबर को 72 सीटों पर मतदान होंगे। इसके बाद 12 दिसंबर को चुनाव परिणाम घोषित होंगे। भाजपा छत्तीसगढ़ में चौथी बार सत्ता पाने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। यही कारण है कि छत्तीसगढ़ में चुनाव प्रचार के लिए भाजपा के लगभग सभी राष्ट्रीय आला नेता स्टार प्रचारकों की सूची में शामिल हैं। Madhya Pradesh में सियासी पारा सातवें आसमान पर है। एक तरफ जहां बीजेपी 15 साल के विकास कार्यों को गिनाते नहीं थम रही है, वहीं कांग्रेस किसान, महिला, अपराध, आरक्षण को लेकर सरकार को घेर रही है। दोनों ही दलों ने अपने अपने मुद्दे हैं। चुनाव को अब कुछ ही समय बचा हुआ है, ऐसे में मामला रोचक होता जा रहा है।
मिशन 2018 फतह करने के लिए दोनों दल तैयार। मुद्दों को हथियार बनाकर जारी है सियासी वार। व्यापम किसान आरक्षण पर कटघरे में सरकार। गुटबाजी को लेकर बीजेपी का कांग्रेस पर पलटवार। जी हां, चुनावी बिसात बिछ चुकी है। सत्ता का सुख भोगने के लिए दोनों दलों ने पूरी तैयारी कर ली है। एक तरफ बीजेपी को शिवराज के चेहरे के दम पर जीत का भरोसा है, तो वहीं कांग्रेस एंटी इनकम्बेंसी के सहारे 15 साल का वनवास खत्म करने की उम्मीद लगाए बैठी है। पिछले 5 साल में Madhya Pradesh की सियासत में कई मुद्दे उठे, कुछ का हल निकला, कुछ समय के साथ गुम हो गए। चुनावी साल में एक बार फिर बीजेपी और कांग्रेस इन मुद्दों को भुनाने की कोशिश में है। प्रमुख मुद्दे जिनको लेकर कांग्रेस सरकार को घेर रही है वो हैं फसल बर्बादी का पर्याप्त मुआवजा नहीं मिलना, फसलों के सही दाम नहीं मिलना, मंदसौर गोलीकांड में हुई किसानों की मौत, होशंगाबाद में नर्मदा में अवैध उत्खनन, आरक्षण और व्यापम भी मुख्य मुद्दे, स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर सरकार निशाने पर, पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम, व्यापम घोटाला फिर से उठाया, खनन माफियाओं के बेखौफ होने का आरोप, इधर पीसीसी चीफ कमलनाथ भी लगातार सरकार पर निशाना साध रहे हैं। कमलनाथ सरकार से 40 दिन में 40 सवाल पूछेंगे। अब तक वो 3 सवाल पूछ चुके हैं, जिसमें स्वास्थ्य सेवा, महिला सुरक्षा समेत कई मुद्दों पर सरकार पर निशाना साधा है। कमलनाथ के पहले 3 सवाल हैं। सवाल नंबर 1, मामा और मंत्री मदमस्त, स्वास्थ्य सेवाएं क्यों कर दी ध्वस्त? सवाल नंबर 2, क्यों Madhya Pradesh को बना दिया बीमारियों का नर्क? सवाल नंबर 3, मामा मुखौटा लगाकर वोट क्यों लिया? मां बहन बेटियों का जीवन अंधकार से क्यों भर दिया? Madhya Pradesh को अंधेर गर्दी चौपट राज में क्यों बदल दिया?
भारतीय जनता पार्टी की सोच में खोट है और उनकी क्या नीयत है, ये इसकी नीयत पिछले 15 साल में Madhya Pradesh की जनता ने पहचान ली है। अगर नर्मदा, शिप्रा, गंगा का जो वचन इन्होंने दिया था कि ये साफ होगी, ये जिसकी नीयत साफ ना होए क्या वे गंगा साफ करेगी?
इधर कांग्रेस जहां इन मुद्दों को भुनाने में जुटी है, वहीं बीजेपी विकास के मॉडल के दम पर जनता से वोट मांग रही है। इसके साथ ही सीएम शिवराज सिंह चौहान लगातार दिग्विजय सिंह के शासन को याद दिलाकर उन्हें बंटाधार बता रहे हैं। बीजेपी का आरोप है कि कांग्रेस ने प्रदेश को बीमारू राज्य बनाया, जबकि बीजेपी ने इसे विकसित की श्रेणी में लाकर खड़ा किया। बीजेपी के दावे हैं कि बीमारू राज्य को विकसित बनाया, दिग्विजय सिंह ने बनाया प्रदेश को बीमारू, किसानों के लिए कई योजनाएं बनाई, भावांतर और कृषक प्रोत्साहन योजना, भोपाल और इंदौर को सबसे स्वच्छ शहर बनाया, मुख्यमंत्री जन कल्याण योजना संबल, मुख्यमंत्री विवाह योजना, लाडली लक्ष्मी योजना।
हमारे शासनकाल में इसको 10% के आसपास रखने में हम सफल हुए। एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट, कृषि विकास दर, मैं बधाई देना चाहता हूं प्रदेश के किसानों को। कोई सोचता था 2% 3% अगर होती थी तो बहुत होती थी। कांग्रेस के राज में तो Madhya Pradesh में वो भी नहीं हुई, लेकिन बढ़ा के पहुंचा दी एवरेज 20% के आसपास। 5 साल से कृषि कर्मण पुरस्कार Madhya Pradesh को मिल रहा है और 5 साल से टूरिज्म में हम सर्वश्रेष्ठ हैं।
अन्न का उत्पादन भंडार भरे हुए हैं। कांग्रेस का बजट 20,000 करोड़ का हमने पहुंचा दिया 2 लाख करोड़। कांग्रेस अदायगी करती थी ऋणों की तो ब्याज जाता था 22%, हम देते हैं 8%। शिक्षा की व्यवस्था पूरी तरह से चौपट कर दी थी। महापाप किया कांग्रेस ने प्रदेश के बहनों और भाइयों, महापाप। गुरुजी शिक्षाकर्मी तनख्वाह 500 रुपया, पूरी एक पीढ़ी का भविष्य कांग्रेस ने बर्बाद किया, एक पीढ़ी का भविष्य।
कुल मिलाकर दोनों ही दलों के पास अपने अपने मुद्दे हैं और अपने अपने दावे हैं। सत्ता के सिंहासन पर कौन बैठेगा, इसका फैसला तो जनता को करना है, पर दोनों ही दल किसी भी तरह की कसर नहीं छोड़ना चाहते। कुल मिलाकर एक बार फिर इन मुद्दों के सुर्खियों में आने से मुकाबला रोचक हो गया है। Bureau report, Patrika TV, Bhopal.
Jabalpur में महाकाली प्रतिमा के विसर्जन के दौरान जबरदस्त विवाद हो गया। पुलिस और विसर्जन में शामिल युवकों के बीच झड़प के बाद उत्पाती युवकों ने करीब दर्जन भर गाड़ियों में आग लगा दी। देखते ही देखते हालात इतने बिगड़ गए कि कलेक्टर छवि भारद्वाज समेत तमाम आला अधिकारियों को खुद मोर्चा संभालना पड़ा। इस दौरान स्थिति पर काबू के लिए उत्पातियों पर लाठियां भी भांजनी पड़ी। मामला ग्वारी घाट का है। यहां आयोजन समिति के लोग नर्मदा कुंड में विसर्जन करना चाहते थे, लेकिन प्रशासन ने वहां विसर्जन की इजाजत नहीं दी, जिससे विसर्जन में शामिल युवक भड़क गए और उन्होंने तोड़फोड़ और आगजनी शुरू कर दी। कई गाड़ियों में तोड़फोड़ कर उन्हें आग के हवाले कर दिया गया। हालात बिगड़ते देख एसपी और कलेक्टर मौके पर पहुंचे। उपद्रवियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। फिलहाल इलाके में धारा 144 लागू कर दी गई है और स्थिति पर काबू कर लिया गया है। दरअसल हाई कोर्ट ने प्रतिमा विसर्जन को लेकर आदेश जारी किया है कि नर्मदा नदी में मूर्तियों का विसर्जन नहीं होगा। इसके लिए अलग से एक कुंड बनाया गया है जिसमें विसर्जन होना था, लेकिन पड़ाव की महारानी से जुड़ी समिति से जुड़े लोगों ने जबरदस्ती मूर्ति को नर्मदा में विसर्जित करने की कोशिश की। इसके बाद मौके पर हालात बेकाबू हो गए और यहां पत्थरबाजी शुरू हो गई।
देखिए, बहुत ही स्पष्ट था, प्रशासन का निर्देश था, एनजीटी के निर्देश थे कि कोई भी विसर्जन नर्मदा जी में नहीं होगा। केमिकल रहते हैं, नाना प्रकार की चीजें रहती हैं जो नदी को अपवित्र करते हैं और अस्वच्छ करते हैं। लेकिन इन लोगों ने जबरदस्ती गाड़ी मोड़ दी। हमारे बहुत से बल जो आगे लगा हुआ था ऑलमोस्ट वो ट्रक के नीचे आ गया था। उसके बाद कहा सुनी हुई, हल्का सा लाठी चार्ज हुआ और फिर इन लोगों ने पथराव स्टार्ट कर दिया। लगभग 10,000 के लोग थे और सभी शराब के नशे में धुत थे। जो जिला प्रशासन है, पुलिस है, पिछले 4 दिन से विसर्जन हो रहा है। जैसा कि आपको विदित है कि विसर्जन का एक मुहूर्त होता है, मुहूर्त को ओवरलैप करते हुए उसको किसी भी तरीके की कोई मान्यता ना मानते हुए ये आज विसर्जन कर रहे हैं, जबकि आज 23 तारीख है। तो लेकिन फिर भी पुलिस प्रशासन की पूरी व्यवस्था थी। पुलिस के लोगों को दबाने का प्रयास किया, गाड़ी के नीचे दबाने का प्रयास किया, उसके बाद पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा।
कुछ गाड़ियों को जलाया है हमारी, कुछ गाड़ियों को इन्होंने तोड़फोड़ की है और हमारे थाने में भी पथराव किया है। सभी का वीडियोग्राफी कराई गई है और लगभग 2 दर्जन से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया गया है। जितने भी ये आयोजन समिति वाले हैं सभी को इस प्रकरण में मुलजिम बनाया जाएगा।
जी
ऐसा बिल्कुल टॉलरेट नहीं किया जाएगा कि धर्म के नाम पे कानून हाथ में लिया जाए और पुलिस के जवानों को गाड़ी के नीचे दबाया जाए।
जी।
ये कहीं से लगभग 5-6 लोग घायल हुए हैं, सिर पे गंभीर चोटें आई हैं, सिर पे पथराव किया है, उनको हॉस्पिटल फर्स्ट एड।
सर, कितने पुलिस जवान लगभग घायल हुए हैं अपने इस पथराव में? जी जी। ये सर आपके हाथ में भी देखा जा रहा है कि पथराव या जी जी हाँ, ये हाथ में आप देख सकते हैं जी, लगा हुआ है।
ये कोई पत्थर मेरे भी लगा है, पथराव किया गया, मेरे हाथ पे भी लगा है।
जी जी जी
और कई हमारे पुलिस के जवान जो पिछले 24 घंटे से ड्यूटी कर रहे थे उनके सिर पे भी चोटें आई हैं।
जी।
बिलासपुर के रतनपुर थाना क्षेत्र से स्कूल गए 4 बच्चियां लापता हो गई। रतनपुर के महामाई पारा में रहने वाले 2 सगी बहनें और अन्य 2 लड़कियां सुबह स्कूल जाने के लिए निकली थीं, लेकिन इनमें से 3 लड़कियां सरकारी स्कूल में और एक निजी स्कूल में पढ़ती है। सभी लड़कियां स्कूल जाने के लिए निकली थी, लेकिन घर वापस नहीं लौटी। लड़कियों का कोई सुराग नहीं मिलने से परेशान परिजनों ने पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई। लड़कियों को गायब हुए 24 घंटे से ज्यादा हो चुका है। अब पुलिस रेलवे और साइबर सेल की मदद से ढूंढने का प्रयास कर रही है। ग्वालियर में एक ऑटो पार्ट्स के गोदाम में लगी आग से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। बताया जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी थी। गोदाम में ऑटो पार्ट्स के सामान के साथ इंजन ऑयल भी रखा हुआ था, जिसके चलते आग ने थोड़ी ही देर में भीषण रूप ले लिया। आग लगने की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और करीब 1 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। आग से लाखों के नुकसान होने का अनुमान है। मुरैना से ग्वालियर की ओर जा रही मालगाड़ी के सोमवार को 2 वैगन पटरी से उतर गए। इस हादसे के बाद अप और डाउन दोनों ही ट्रैक बाधित हो गया और रेल यातायात पूरी तरह बंद हो गया है। मालगाड़ी में गिट्टी भरी हुई थी। इस घटना के बाद दिल्ली से भोपाल की ओर आने वाली गाड़ियां 4 से 6 घंटे तक लेट हुई। रेलवे प्रशासन से सोमवार शाम तक यातायात सुचारू करने का दावा किया गया था, लेकिन इसका असर मंगलवार सुबह तक रहा। इस घटना का असर अप डाउन दोनों तरफ की ट्रेनों पर पड़ा। भोपाल में शाम और रात तक आने वाली गाड़ियां देर रात और मंगलवार सुबह तक भोपाल पहुंच सकी। यात्रियों का कहना है कि उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि रेलवे पूछताछ केंद्र से भी उन्हें सही जानकारी नहीं मिल पा रही थी। छतरपुर में उस वक्त सनसनी फैल गई जब लोगों ने युवक का शव पेड़ से लटका देखा। तत्काल लोगों ने पुलिस को सूचित किया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को नीचे उतारा और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस के मुताबिक हनुमान टोरिया का रहने वाला है और कुछ दिनों पहले घर से लापता हो गया था, जिसकी सूचना परिजनों ने थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। बहरहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
सागर में छतरपुर रोड पर नेशनल हाईवे 86 के किनारे तेंदुए का शव मिला है। तेंदुए की उम्र करीब 4 साल बताई जा रही है। गश्त के दौरान वन विभाग के अधिकारियों ने तेंदुए के शव को देखा। वन विभाग के अधिकारियों ने बताया कि तेंदुए के शव पर किसी प्रकार के चोट के निशान नहीं है। इससे साफ है कि किसी वाहन से टकराने से इसकी मौत हुई है, मौत नहीं हुई है। ऐसे में शक जाता है कि तेंदुए का शिकार किया गया होगा। वन विभाग के अधिकारियों ने आशंका जताई है कि हो सकता है कि शिकारियों ने जहर देकर इसकी जान ली हो। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद मौत के कारण साफ हो जाएंगे। पिछले कई दिनों से यहां वन प्राणियों के शिकार हो रहे हैं, पर वन विभाग के अधिकारी कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। मतदान के महत्व को बताने के लिए और लोगों को जागरूक करने के लिए सतना की डिग्री कॉलेज में जागरूकता अभियान चलाया गया। एनएसएस के छात्रों ने लोगों को यहां मतदान का महत्व समझाया और मतदान करने के लिए प्रेरित किया। एनएसएस का ये ग्रुप चुनाव तक अलग अलग जाएगा और लोगों को जागरूक करेगा। आचार संहिता लगने के बाद प्रशासन ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। मुरैना में चुनाव आदर्श आचरण संहिता के दौरान रैली निकालने और नारेबाजी करने के आरोप में पुलिस ने बहुजन क्रांति मोर्चे के संयोजक के साथ 52 लोगों को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही 80 लोगों के खिलाफ मामला भी दर्ज किया है। बिना अनुमति रैली निकालने पर प्रशासन ने इन्हें रोका, पर ये नहीं रुके, जिसके बाद इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। मऊ में पुलिस ने हथियारों की तस्करी करते हुए 2 आरोपियों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों से के पास से 315 बोर के 10 कट्टे, 12 कारतूस और एक बंदूक जब्त की है। आशंका जताई जा रही है कि चुनावी वक्त में हथियारों की तस्करी का कनेक्शन इलेक्शन से ही है। फिलहाल पुलिस दोनों आरोपियों से पूछताछ करने में जुटी हुई है और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि हथियारों की ये खेप कहां से लाई गई थी और किसे इसे सौंपा जाना था। दुर्ग के केंद्रीय कारागार में सोमवार को जिला प्रशासन और पुलिस की संयुक्त टीम ने छापा मारा। छापेमारी की इस कार्रवाई से जेल प्रशासन में हड़कंप है। छापेमारी की कार्रवाई कलेक्टर उमेश अग्रवाल और एएसपी संजीव शुक्ला के नेतृत्व में कार्रवाई की गई। करीब 200 पुलिसकर्मियों ने अचानक जिला जेल में दबिश देकर कार्रवाई शुरू कर दी। तलाशी के दौरान पुलिस को एक सिम कार्ड और कुछ आपत्तिजनक सामग्रियां बरामद हुई हैं। चुनाव से ठीक पहले संदिग्ध जगहों पर पुलिस और प्रशासन मिलकर छापेमारी की कार्रवाई कर रहे हैं। केंद्रीय कारागार में छापेमारी की इस कार्रवाई को इसी से जोड़कर देखा जा रहा है। फिलहाल जेल में चली कार्रवाई के बारे में किसी भी अफसर ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया है। सीहोर जिले के नसरुल्लागंज तहसील में राजस्व विभाग और पुलिस ने अवैध रेत परिवहन पर संयुक्त कार्रवाई की है। इस दौरान संयुक्त टीम ने करीब 2 दर्जन अवैध रेत लदे डंपर जब्त किए हैं। पुलिस को देखते ही डंपर के ड्राइवर मौके से फरार हो गए। आचार संहिता लगने के बावजूद सीहोर जिले में रेत का अवैध खनन रुकने का नाम नहीं ले रहा है। प्रशासन और पुलिस की सख्ती का कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है। सीहोर जिले के नसरुल्लागंज तहसील के नर्मदा घाट पर अवैध रेत का परिवहन जारी है। बता दें कि नसरुल्लागंज के ग्राम आंबा, बड़गांव, चितगांव के रास्ते रेत माफिया इस अवैध कारोबार को अंजाम देते हैं।
छतरपुर के सिविल लाइन थाना क्षेत्र के तहत देरी रोड में भीड़ ने एक ट्रक को रोककर न सिर्फ उस पर पत्थर बरसाए बल्कि ट्रक में मौजूद चालक और खलासी के साथ भी मारपीट की। सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने भीड़ पर मॉब लिंचिंग का मामला दर्ज किया है और ट्रक के चालक व खलासी के खिलाफ पशु क्रूरता अधिनियम की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। दरअसल एक ट्रक में क्षमता से ज्यादा पशुओं को भरकर लाया जा रहा था। इसी के चलते भीड़ हिंसात्मक हो गई और ट्रक स्टाफ के साथ जमकर मारपीट कर डाली। भीड़ से बचने के लिए ट्रक सवार लोग पास के ही अजाक थाने में जा घुसे। पुलिस ने इस मामले में करीब 10 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है और अब जांच कर रही है। फिलहाल मेरे साथ इस वक्त की बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Patrika TV. नमस्कार।